नमश्कार दोस्तों, डिफेंस न्यूज हिंदी में आपका स्वागत है, आज की खबरें दिल्ली में केदारनाथ मंदिर कहां बन रहा है? शंकराचारियं क्यों विरोध में? उत्राखंड के मुखे मंतरी पुषकर सिंग धामी पिछले दिल्ली आये थे, उन्होंने बुराडी में केदारनाथ मंदिर का भूमी पूजन किया, अब ये निर्माना धीन मंदिर विवादों का केंदर बन गया है, पुजारियों ने पूछा है कि दिल्ली में दूसरा केदा चना बनाने की योजना पर आगे बढ़ता है, तो वै उसके खिलाफ कानूनी कारेवाई करेंगे, अगला, कौन है जेडी वेंस, ट्रम्प ने जिन्हें चुना राष्टपती पद के लिए उमीदवार, कभी पूर्व राष्टपती को कहा था हिटलर, पांच नमेंबर को अ ट्रम्प ने उमीदवार, कौन है, यानि यदि डोनाल ट्रम्प चुनाव जीत कर राष्टपती बनते हैं, तो जेडी वेंस उमीदवार है, कि पतनी का नाम उशा चिलूकरी वेंस है, अगला, चीन तैयार है, लेकिन डौलर वन बिलियन का प्रोजेक्ट भारत को देगा ब बांगलादेश ने तीस्ता नदी से जुड़े एम प्रोजेक्ट के लिए चीन नहीं भारत को चुना है पीम शेख हसीना ने गोशना की है कि एक बिलियन डॉलर के इस प्रोजेक्ट को भारत पूरा करेगा हसीना ने रविवार को डाका में प्रेस कांस्परेंस के दौरान कहा चीन तयार है लेकिन मैं चाहती हूँ इसे भारत करे बांगलादेश का यह फैसला भारत की सुरक्षा चंताओं को विराम देगा अगला रूस ने बनाया नया बम फैब 3000 हवा में तैरते हुए जाता है टार्गेट तक युक्रेन में मचा रहा तबाही रूस की वायू सेना अपने नय बम का खुलासा किया यह बम में गाइडेंस किट लगा है यानि टार्गेट सेट करके बम को फाइटर जेट से छोड़ दो बम हवा में तैरते हुए टार्गेट को बरबाद कर देगा इसका नाम फैब 3000 है इस ताकतवर रूसी बम का इस्तमाल युक्रेन में धड यू सेना कर रही है इस एरियल बम का नाम है फैब 3000 ये बम में निया गाइडेंस सिस्टम लगा है ये पुराने बमों की तरह सीधे नहीं गिरता अगला रूस और यूक्रेन जंग के बीच भारत से क्या चाहता है अमेरिका रूस और यूक्रेन के बीच जंग जारी है इस ब राश्पती व्लादी मिर पुतिन से युक्रेन के खिलाफ अवैद युद्ध को समाथ करने की अपील करे अमेरिकी विदेश मंतराले के परवक्ता मैथ्यू मिलर ने अपने दैनिक संवार दाता संवेलन में कहा भारत के रूस के साथ बहुत पुराने संबंध है मुझे लगत को न्यायपूर्ण एवं स्थाई शान्ती हासल करने और संयुक्त राष्ठ चार्टर युक्रेन की छेत्री अखंडता एवं संप्रभूता का सम्मान करने का आग्रह करे अगला चंद्रमा पर जहां उतरे थे नील आमस्टॉंग वहां से कुछ दूरी पर मिली गुफा अंत पन साल पहले नील आमस्टॉंग और बेज एलडरिन उतरे थे वेग्यानिकों के अनुसार वहां सैकड़ों और गुफाएं हो सकती हैं जिनमें भविश्य में अंतरिक्ष यात्री आश्रे ले सकते हैं इतालवी वेग्यानिकों के नेतरुफ में एक टीम ने सोमवार को बता है यह गड़ा वहां खोजे गए 200 से अधिक अन्य गड़ों की तरह एक लावा ट्यूब के बहने से बना है शोदार्थियों के ने नासा के लूनर रिकॉन रिकॉन रिकॉनिसांस और बीटर द्वारव रडार मापों का विशलेशन किया और प्रित्वी पर लावा ट्यूब झाल रिकॉनिसांस और गर बार बार मापों की तरह एक बहुआ है।